हाव रो फिक्स एंड्रोइट आउटो नोट वोर्किंग प्रॉपर्ले प्रॉब्लम नमस्कारूस तो स्वागर अब सभी काते किराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों यही आपका एंड्रोइट आउटो यहाँ पर वोर्क नहीं कर रहे आच्छे से तो कैसे आप इस प् रिक्वार्मेंट है वो आपको जानने के जरूरत है यहाँ पर प्रॉपरली यह काम नहीं करें आपके डिवाइस पर तो दोस्तों आपको यह जानना बहुत है कि इसके लिए क्या रिक्वार्मेंट आपके मोबाइल पर होना चाहिए तब जाके दोस्तों आपका पर लिंक दे रहा है आप जाके चेक कर सकते ठीक है और किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें जो है ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चले यहाँ पर वीडियो शुरू करते और देखते हैं इसका सॉलुशन तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें यहाँ पर क्या करना है यहीं Android Auto जो है वो अच्छे से काम नहीं करते हैं मोबाइल पर तो आपका जो Android Auto है वो अपडेटेड वर्जिन का होना चाहिए तो Android Auto जो है यहाँ पर आपका जो है वो अपडेट वर्जिन होना चाहिए उसके बाद दोस्तों आपका जो डिवाइस का software है ठीक है about phone पर जाके आप software update को चेक कर ले system update पर तो system update पर जाके दोस्तों अपना mobile का software को भी update करें तो mobile software यहाँ पर update होना बहुत ही जरूरी है तो जब आप update करते है mobile software को तो इस तरह का problem जो है fix हो जाते है तो mobile software को भी यहाँ पर update करें तो यह सब दोस्तो requirement है आपके auto android के लिए i mean android auto के लिए ठीक है same बात है तो उसमें जाके दोस्तों आपको simply update करना है और आपको software को भी update करना है application को भी update करना है तो जब दोनों को update कर गए तो आपका android auto अच्छे से काम कर जाएगा problem आपका solve हो जाएगा ठीक है सारे साथ दोस्तों यहाँ पर solution के तोर पर आप क्या कर सकते है इस्ट्रॉल डाउन करके आपका जो एप से उसमें जाए मेनेज अप पर क्लिक किजिए मेनेज अप इंस्टॉल एप या तो फिर एप मेनेजर करके आपको option मिल जाएगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है सेलेक करने है आपका android auto ठीक है तो आईए सर्च करते तो यह रहा उसमें जाके दोस्तों आप यहाँ पर clear data कर दीशेक बर तो clear data करने से दोस्तों यहाँ पर क्या होगा आपका पूरा data जो है clear हो जागा android auto का वो restart हो जाएगा उसके बाद जितने भी permission से उनको allow कीजिए और back करके यहाँ पर device को restart कीजिए तो उसके बाद आपका जो problem है solve हो जाएगा आपका जो android auto है वो अच्छे से काम करना चालू ह जाएगा आपके mobile पर ठीक है तो बस दोस्तों यही सब solution इसका regarding पर तो आज की वीडियो पर बस इतना है यही आपको इसके regarding पर कोई भी और दिक्कर आ रहा है कोई भी problem है तो आप हमें comment करके बताए exact problem आपको किस तरह से आ रहा है और कैसे आ रहा है ठीक है तो मिलते आगले वीडियो पर थैक्स रवाचिंग